नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक और S B order, S B order number twenty five two thousand twenty two. तो दोस्तों ये भी S B order department of post की तरफ से आया है। लेटेस्ट एसबी ऑर्डर है हमारा, sixteen twelve two thousand twenty two को इशू हुआ है। तो ये एसबी ऑर्डर दोस्तों सभी हेड ऑफ सर्कल्स और हेड ऑफ रीजन्स को भेजा गया है। तो दोस्तों देख लेते हैं क्या है इसमें इम्पोर्टेंट। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। मैं कृष्ण सहरावत एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel post info and fun पे। तो दोस्तों जैसा कि आप इसके एसबी ऑर्डर के सब्जेक्ट से देख पा रहे होंगे, freezing of small saving scheme account get matured but not closed after three years of maturity, यानी कि ऐसे अकाउंट जो मैच्योर हो चुके हैं तीन साल पहले लेकिन अभी तक उनको क्लोज नहीं कराया हुआ है, तो ऐसे अकाउंट दोस्तों भी फ्रीज कर दिए जाएंगे। तो उसके रिगार्डिंग ये एसबी ऑर्डर है। चलिए डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि जो फ्रॉड का रिस्क होता है उसको जो है कम करने के लिए, मिनिमाइज़ करने के लिए दोस्तों यहाँ पे ये जो स्टेप है वो लिया गया है। तो जो भी ये स्कीम है M I S, senior citizen, T D, K V P, N S C, R D या फिर जो पी पी एफ का अकाउंट है वो भी, तो ये सभी अकाउंट दोस्तों जो मैच्योर हो चुके हैं, यहाँ पे कट ऑफ डेट दोस्तों तीस नौ दो हज़ार उन्नीस की रखी गई है, यानी कि तीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस तक ऐसे अकाउंट्स दोस्तों जो मैच्योर हो चुके हैं तो उनको दोस्तों फ्रीज कर दिया गया है। तो दोस्तों जो अकाउंट जो है फ्रीज हुए हैं उनका फ्रीज रीजन कोड आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा I N O P, यानी कि inoperative more than three years, यानी कि ऐसे अकाउंट दोस्तों जो मैंने पहले ही बताया है आपको, वो अकाउंट जो आपके तीन साल पहले जो है मैच्योर हो चुके हैं लेकिन अभी तक क्लोज नहीं हुए हैं, वो इस फ्रीज रीजन कोड से आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आप ये चेक कर सकते हैं कि वो अकाउंट जो है किस फ्रीज रीजन कोड से फ्रीज हुए हैं। तो आपको देखने के लिए वो menu H A C C D E T ये आपको फिनेकल में डालना पड़ेगा। ये मेन्यू की जो है अभी आपको अगर वीडियो देखनी है तो वीडियो का लिंक आपकी स्क्रीन के ऊपर भी आ जाएगा, नहीं तो वीडियो के एंड में भी मिल जाएगा, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो कट ऑफ डेट दोस्तों मैंने आपको बता ही दी है, तीस नौ दो हज़ार उन्नीस है। आगे भी ये कंटिन्यू हो सकता है, अभी सिर्फ कट ऑफ डेट तीस नौ दो हज़ार उन्नीस को लेके सभी अकाउंट्स को फ्रीज़ कर दिया गया है। तो दोस्तों ऐसे अकाउंट को हम लोग कैसे क्लोज़ करेंगे या फिर क्लोज़ नहीं करना है, उसके लिए भी एक कंप्लीट जो है प्रोसीजर दिया गया है। तो चलिए वो प्रोसीजर भी डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों ये हैं एस ओ पीज़ ऐसे अकाउंट को क्लोज़ करने के लिए जिनका जो है फ्रीज रीजन कोड आपको I N O P यानी कि inoperative more than three years देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले दोस्तों जब आपके पास जो है कोई भी कस्टमर आता है काउंटर पे और आप जो है उसका क्लोज़र करते हैं, लेकिन क्लोज़र के टाइम पे आपको जो है वो फ्रीज दिखाता है उसका अकाउंट, तो सबसे पहले आपको उसका फ्रीज रीज़न कोड चेक करना है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया फ्रीज रीज़न कोड आप जो है H A C C D E T इस मेन्यू से आप जो है उसको चेक कर सकते हैं। तो चेक करने की वीडियो का लिंक आपको जो है वीडियो के एंड में मिल जाएगा।
तो आप जब वहाँ पे फ्रीज रीजन कोड चेक करेंगे, अगर आपको वहाँ पे I N O P freeze reason code मिलता है तो ऐसे अकाउंट को दोस्तों आपने क्लोज़ नहीं करना है। अगर आपका sub office या फिर branch office है तो ऐसे अकाउंट को क्लोज़ करने की जो अथॉरिटी है वो सिर्फ हेड पोस्ट ऑफिस को दी गई है। तो दोस्तों आपको क्या करना है वो प्रोसीजर हम डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जब आपको ऐसा अकाउंट देखने को मिलेगा तो आपको जो है कस्टमर से आपको सभी उसके डॉक्यूमेंट्स आपको ले लेने हैं। उसके डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या लेना है आपको, के वाई सी डॉक्यूमेंट्स यानी कि उसका पैन कार्ड, आधार कार्ड, जो I D proof और एड्रेस प्रूफ होता है, साथ में उसको मोबाइल नंबर भी आपने ले लेना है। और जो भी अकाउंट जो है फ्रीज हुआ है उसकी पासबुक, अगर वो सर्टिफिकेट है तो उसका सर्टिफिकेट, उसके साथ में दोस्तों आपने अकाउंट क्लोजर फॉर्म लेना है। अकाउंट क्लोजर फॉर्म भी आपने उसके साथ में अटैच कर देना है जो उसके के वाई सी डॉक्यूमेंट्स हैं। और उसके साथ में दोस्तों अगर कस्टमर का पोस्ट ऑफिस का सेविंग्स अकाउंट है, उसमें अगर उसको मैच्योरिटी अमाउंट ट्रांसफ़र करना है तो उसकी पी ओ सेविंग्स अकाउंट की डिटेल्स लेनी है। लेकिन अगर कस्टमर ई सी एस करवाना चाहता है यानी कि अपने किसी बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कराना चाहता है तो आपको या तो उस बैंक का कैंसिल चेक या फिर जो है उसकी पासबुक का फ्रंट पेज, उसकी जेरोक्स जो है कस्टमर से ले लेनी है। तो और ये सभी डॉक्यूमेंट्स दोस्तों आपने लगा के अगर आपका sub office है या फिर branch office है तो आपको अपने हेड ऑफिस में भेज देना है। और साथ ही दोस्तों जो अकाउंट का क्लोज़र फॉर्म होता है उसमें जो एक्विटेंस पोर्शन होता है उसमें भी आपको डिपॉजिटर के सिग्नेचर पहले ही ले लेने हैं, ताकि जो है कस्टमर को बार बार पोस्ट ऑफिस में विजिट ना करना पड़े, एक ही विजिट में जो है उसका काम हो जाए। और जैसे ही आप डॉक्यूमेंट आप हेड ऑफिस में भेजेंगे तो वो डायरेक्टली उसको जो है उसके जो पी ओ एस बी की डिटेल्स अगर उसने दी हैं या फिर बैंक की डिटेल दी हैं उसमें जो है उसका अमाउंट जो ट्रांसफ़र कर सकें। तो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट दोस्तों फ़िलहाल जो है कस्टमर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही बेहतरीन काम ये कर रहा है, ताकि कस्टमर का जो है टाइम भी बचे और पैसा जो उसने खून पसीने से कमाया है वो पैसा भी उसका जो है बर्बाद ना हो। तो दोस्तों जब ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप जो है कलेक्ट कर लेंगे, चेक कर लेंगे, तो एस पी एम या फिर काउंटर पी एन सभी डॉक्यूमेंट्स को चेक करेगा और जो डिपॉजिटर ने साइन करे हैं उसको जो है वो टैली भी करेगा वो अकाउंट ओपनिंग फॉर्म के साथ में, या फिर जो फिनेकल में उसके सिग्नेचर है उनसे सब टैली करेगा। और टैली करने के बाद मैंने आपको बता ही दिया है कि वो जो है उसको हेड ऑफिस में भेज देगा। और अगर आपका हेड ऑफिस है तो आपको हेड ऑफिस में ही ये जो है क्लोज़र करना है, आपको कहीं और भेजने की ज़रूरत नहीं है। तो क्लोज़र कैसे करेंगे वो आपको प्रोसीजर बता देते हैं। तो देखिए जैसा कि यहाँ पे बताया है, for account standing in head post offices, अगर अकाउंट आपका हेड पोस्ट ऑफिस में तो वही डॉक्यूमेंट आपने कलेक्ट करने हैं जो मैंने अभी आपको डिस्कस करे हैं, यानी कि ओरिजिनल में पासबुक या फिर सर्टिफिकेट और कस्टमर का K Y C documents, Aadhaar card, PAN card और मोबाइल नंबर भी, और साथ में जो है अकाउंट क्लोजर फॉर्म और एक्विटेंस पोर्शन में उसके सिग्नेचर ले लेने हैं।
तो जब जो है अगर सिंगल हैंडेड ऑफिस में यानी कि एस पी एम में या फिर ब्रांच पोस्ट ऑफिस में, अगर वहाँ से हेड ऑफिस में आपको रिसीव हुए हैं डॉक्यूमेंट्स तो वहाँ पे सबसे पहले उनको अनफ्रीज़ करना पड़ेगा। तो जेन्युइननेस पहले जो है जो डेजिग्नेटेड पी ए है या फिर ए पी एम है, सबसे पहले वो डॉक्यूमेंट की जेन्युइननेस भी चेक करेगा। वही प्रोसीजर उसको फिनेकल में जाके उसके सिग्नेचर वगैरह चेक करेगा और उसके बाद जो है जो अकाउंट जो फ्रीज हुआ है उसको अनफ्रीज़ करेगा। अनफ्रीज़ करने के बाद में उसको जो है काउंटर पी ए क्लोज़ कर लेगा। क्लोज़ करने के बाद वेरिफिकेशन के लिए वो ए पी एम या एस पी एम जो भी है, ए पी एम है या फिर हेड पोस्ट ऑफिस का पोस्ट मास्टर है, उनको वो जो है हैंड ओवर कर देगा। उसके बाद जो ए पी एम है या फिर पोस्ट मास्टर है वो उनको जो है वेरीफाई कर देंगे अपने जो है यूज़र में सुपरवाइज़र के। और तो क्लोज़ करने के बाद में दोस्तों जो आपका हेड ऑफिस है, हेड हेड ऑफिस में आपको एक रजिस्टर ऐसे मेंटेन करना है, register for closure of accounts identified as I N O P, यानी कि ऐसे अकाउंट्स का एक अलग से आपने सेपरेट रजिस्टर बना लेना है और वो रजिस्टर का फॉर्मेट यहाँ पे दिया गया है। तो इस तो इस फॉर्मेट में दोस्तों आपको ये जो है वो बना लेना है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे date of receipt of cash from sub office, अगर sub office से केस आता है तो आपको यहाँ पे डेट मेंशन करनी है। सेकंड में अकाउंट नंबर या फिर सर्टिफिकेट का रजिस्ट्रेशन नंबर। थर्ड में आपको जो है अकाउंट होल्डर का या फिर सर्टिफिकेट होल्डर का नाम लिखना है। फोर्थ में जो है उसकी सोल I D लिखनी है जहाँ पे वो ऑफिस है, यानी कि जहाँ पे वो अकाउंट स्टैंड करता है उसकी सोल I D. Fourth में दोस्तों डेट ऑफ ओपनिंग, यानी कि जब वो अकाउंट दोस्तों ओपन हुआ था उसकी ओपनिंग डेट। फिफ्थ में मैच्योरिटी डेट। उसके बाद में नेक्स्ट में आपको जो है स्कीम लिखनी है किस स्कीम का अकाउंट है। उसके बाद क्लोजर की डेट आपको वहाँ पे लिखनी है नीचे। उसके बाद प्रिंसिपल अमाउंट पेड, यानी कि प्रिंसिपल अमाउंट कितनी पे करी गई है वो। उसके बाद एट्थ में आप देख पा रहे होंगे इंटरेस्ट अमाउंट पेड, यानी कि कितना इंटरेस्ट उसको पे किया है वो अमाउंट आपको यहाँ पे लिखनी है। उसके बाद नाइन्थ में मैच्योरिटी क्रेडिट, जो मैच्योरिटी है वो कहाँ पे ट्रांसफ़र करी है, P O S B account में या फिर बैंक अकाउंट में। तो P O S B account में करी है तो पी ओ एस बी का अकाउंट नंबर, और अगर बैंक में ट्रांसफ़र करी है तो बैंक का account number with M I C R code आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद में काउंटर पी ए यहाँ पे सिग्नेचर करेंगे। नेक्स्ट में सुपरवाइज़र सिग्नेचर करेंगे और सबसे लास्ट में जो है हेड पोस्ट ऑफिस के पोस्ट मास्टर यहाँ पे साइन करेंगे। उसके बाद में दोस्तों जो मैंने आपको डिस्कस करा है ये जो रजिस्टर है यहाँ पे सारी डिटेल लिखने के बाद में ये रजिस्टर हेड पोस्ट मास्टर को एक बार दिखा लेना है ताकि वो इस सबको चेक करके लास्ट में उसके सिग्नेचर कर सके। और ये सब करने के बाद में जो पासबुक है, अकाउंट क्लोजर फॉर्म है और जो के वाई सी आपने लिए हैं या फिर आपने जो कैंसिल चेक ई सी एस के लिए लिया है वो सभी आपने अटैच करके एस बी सी ओ को भेज देना है। एस बी सी ओ के जो सुपरवाइज़र होंगे और जो पी ए होंगे जो चेक करते हैं वाउचर्स को, उनको अगर ऐसे अकाउंट दिखते हैं जो I N O P यानी कि inoperative more than three years हैं, तो वो उनको जो है स्पेशली चेक करेंगे और उनका अकाउंट क्लोजर फॉर्म के साथ में और जो उनके के वाई सी डॉक्यूमेंट्स आए हैं सभी को अच्छे से चेक करेंगे, सिग्नेचर्स वगैरह। अगर उनको वहाँ पे कुछ डिस्क्रिपेंसी यानी कि कुछ भी वहाँ पे नोटिस किया जाता है उनके द्वारा, तो उस पर जो है ऑब्जेक्शन रेज करेंगे। उसके बाद में दोस्तों जब हेड ऑफिस का इंस्पेक्शन होता है तो ऐसे टाइम पे जो I P वगैरह होते हैं या जो भी ऑफिशियल आते हैं इंस्पेक्शन के लिए, तो वो भी जो है ऐसे रजिस्टर को पर्सनली चेक करेंगे और उसमें देखेंगे कि जो उन्होंने प्रोसीजर बताया है वो प्रोसीजर फॉलो हुआ है कि नहीं हुआ है। उसके बाद में जो हमारी सी ई पी टी है वो हर फोर्टनाइटली यानी कि हर चौदह पंद्रह दिन के बाद में हमारे सर्कल जितने भी सर्कल ऑफिस हैं जिसमें भी ऐसे अकाउंट दोस्तों जो I N O P थे यानी कि फ्रीज हो चुके थे इस रीजन कोड से और उनको जो है अनफ्रीज किया गया है, तो ऐसे अकाउंट्स की दोस्तों एक लिस्ट तैयार होगी और सभी रिस्पेक्टिव सर्कल्स को भेज दी जाएगी। और जो सर्कल्स को रिसीव होगी वो लिस्ट, तो उनको एक वीक का टाइम दिया जाएगा। वो एक वीक के बाद जो है उनको वेरीफाई कर लेंगे, वो जिस भी मतलब सोल के अकाउंट होंगे या जिस भी हेड ऑफिस के अंदर होंगे तो वो उनको फॉरवर्ड करेंगे और वो उस रजिस्टर से उनको चेक कर लेंगे। अगर वहाँ पे उनकी एंट्रीज़ वगैरह सब अच्छे से मिलता है तो सही है, नहीं तो अगर वहाँ पे कुछ डिस्क्रिपेंसी होती है वहाँ पे तो उसके बाद वहाँ पे अप्रोप्रिएट जो है एक्शन लिया जाएगा। तो इसके रिगार्डिंग ये एस बी ऑर्डर था कंप्लीट जो मैंने अभी आपको डिस्कस किया है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एस बी ऑर्डर है दोस्तों। तो आपको सबसे पहले ये जो कोई भी आप अकाउंट क्लोज़ करोगे और आपको जब वहाँ पे उसको फ्रीज़ का ऑप्शन वहाँ पे देखने को मिलेगा तो आपको सबसे पहले चेक कर लेना है उसका फ्रीज़ रीज़न कोड क्या है। फ्रीज़ रीज़न कोड पे ही डिपेंड करेगा, अगर I N O P दिखता है तो आपको जो डॉक्यूमेंट ही कलेक्ट करने हैं, उसको क्लोज़ नहीं करना है। हेड ऑफिस है तो आप वहीं पे क्लोज़ कर सकते हैं, लेकिन sub office या फिर branch office है तो आपको सिर्फ जो मैंने डॉक्यूमेंट बताए हैं वो कलेक्ट करके एच ओ में भेज देने हैं। बाद में एच ओ का जो पी ए है या फिर ए पी एम है वो उनको क्लोज़ करके उसको वेरीफाई करेंगे और रजिस्टर मेंटेन करेंगे और जो हेड ऑफिस के पोस्ट मास्टर हैं उनके सिग्नेचर लेंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों ये प्रोसीजर जो मैंने आपको बताया है इसको फॉलो कर लेना है। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट दोस्तों ये प्रोसीजर है। तो इम्पोर्टेंट इसलिए है दोस्तों क्योंकि यहाँ पे जो है फ्रॉड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं कि कई सारे ऑफिसेज में ये देखा गया है कि जो ऐसे अकाउंट्स होते हैं जो चार पाँच साल या दस साल पहले जो मैच्योर हो चुके हैं लेकिन क्लोज़ कराने के लिए जिनको कोई नहीं आता है, तो ऐसे अकाउंट्स के साथ छेड़छाड़ की जाती है। ऐसे अकाउंट को दोस्तों फ्रॉड की तरह यूज़ किया जाता है। तो ऐसे अकाउंट्स को ऐसे यूज़ ना कर सकें, कस्टमर का पैसा जो है ख़राब ना हो सके, इसलिए इस एस बी ऑर्डर को दोस्तों यहाँ पे इशू किया गया है। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसी इन्फॉर्मेटिव मज़ेदार वीडियोस को, नॉलेजफुल वीडियोस के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं अपनी किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।